ओम नमः शिवाय। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि ये मेरा जो चैनल है सिर्फ एजुकेशन के लिए है। इसका ट्रेड से आपके लाभ हानि से, प्रॉफिट लॉस से कोई संबंध नहीं है। और इस चैनल को देख के आप ट्रेड ना करें, यदि करना भी है तो अपने बुद्धि विवेक का इस्तेमाल करें और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लेकर ही ट्रेड करें। हम कल 4 नवंबर 2024 के निफ्टी 50 share market के बारे में प्रेडिक्ट करेंगे एस्ट्रोलॉजी से। तो सबसे पहले ये जान लें कि एस्ट्रोलॉजी उस दिन ग्रहों की पोजीशन क्या रहेगी। तो जैसा कि कल की के टाइम पे जो है यदि पोजीशन हम देखें तो कल जो है शुरुआत में ही जो ग्रह वृश्चिक लगन की कुंडली बन रही है और वृश्चिक लगन में ही बुध, चंद्रमा और शुक्र हैं और तुला राशि में जो है सूर्य है, कन्या राशि में केतु है और कर्क राशि में मंगल है और इसमें वृषभ राशि में गुरु हैं और मीन राशि में राहु और कुंभ राशि में शनि। तो ये ग्रहों की पोजीशन है। तो इसमें चंद्रमा वृश्चिक राशि पे नीच अवस्था में है और मंगल जो है कर्क राशि में नीच अवस्था में है और मंगल और चंद्रमा का राशि परिवर्तन होने के कारण दोनों का नीच भंग राजयोग हो रहा है, तो ये बैलेंस हो रहा है। और लेकिन शनि की दसवीं दृष्टि चंद्रमा पर पड़ रही है तो ये एक विषयोग भी हो रहा है और राहु की भी दृष्टि चंद्रमा पर पड़ रही है और गुरु की भी दृष्टि तो राहु और चंद्रमा की दृष्टि खराब हो रही है। और इसमें इम्पोर्टेंट ये है कि चंद्रमा का जो स्वामी मंगल है तो वो उसका राशि परिवर्तन हो रहा है, तो चंद्रमा के घर में और मंगल घर में राशि परिवर्तन होने का चंद्रमा का नीच भंग राजयोग। तो अब कल की यदि बात करें तो कल ज्येष्ठा नक्षत्र पड़ रहे हैं, नक्षत्र स्वामी बुध हैं और numerology के अनुसार से कल 4 तारीख है, राहु का अंक है और जो है मूल्यांक जो है 5 आ रहा है तो बुध का अंक है। तो राहु और बुध की युति हो रही है। और तो इसमें ये देखने वाला बात है कि ज्येष्ठ नक्षत्र तो खराब नक्षत्र होता है और जो है तो इस कारण ये समझ में आता है कि कल का जो मार्केट है, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है गणना के आधार पे, ज्योतिष गणना के आधार पे ऐसा अनुमान लगाया जाता है कल निफ्टी फिफ्टी मार्केट जो है प्रीवियस क्लोजिंग जो हुई है उससे डाउन पोजीशन से स्टार्ट होगा और जो है धीरे धीरे मार्केट अप की ओर अग्रसर होगा। तो लास्ट क्लोजिंग अप में रहेगी, लेकिन उसके पहले जो है मार्केट जो पहले जो जो क्लोजिंग हुई है उसके पहले से उससे डाउन अवस्था से स्टार्ट होना चाहिए, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है एस्ट्रोलॉजी के माध्यम से। देखते हैं कल क्या होगा। तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।